Hello students, welcome back. Previous class में हमने block diagram of generic microprocessor ये टॉपिक कंप्लीट किया था। आज हम इन्हीं ब्लॉक के बारे में डिटेल्स में देखेंगे। ये क्वेश्चन 1-1 मार्क के लिए आते हैं। तो आज का हमारा पहला टॉपिक है जिसका नाम है Address Bus. सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लो कि Address Bus है कहाँ पे। देखो गाइस, यहाँ पे Address Bus है। आपको 3 से 4 पॉइंट लिखने पड़ते हैं 1 मार्क्स स्कोर करने के लिए। देखो यहाँ पे पहला पॉइंट आप क्या लिख सकते हैं, the address bus is a group of 16 lines generally identified as A0 to A15। तो ये 16 लाइंस का ग्रुप है। अब ये लाइंस मतलब यहाँ पे गाइस वायर्स, ओके। वैसे भी ये बस होती क्या है, bus is a collection of wires, it's a group of wires होती है। तो यहाँ पे ये 16 लाइन का यानी ही 16 वायर का एक ग्रुप है और हर एक वायर को 16 वायर है ना, तो पहले वायर को आपने A0 नाम दिया, then A1, ऐसे करते करते A15। अगर आप इसको अच्छे से काउंट करोगे तो आपको यहाँ पे 16 लाइन का ग्रुप यहाँ पे मिलेगा। तो प्रीवियस क्लास में हमने देखा था कि एक Address Bus जो होती है वो 16 बिट की होती है। अब 16 बिट की होती है इसीलिए ये एक 16 बिट का एड्रेस क्या कर सकती है, कैरी कर सकती है। उसमें भी आप यहाँ पे देखोगे ये दो ग्रुप हैं। आप बोलेंगे कि 16 लाइन तो आपने बोला है बट यहाँ तो हमें दो ही लाइन नजर आ रही है। तो ऐसा नहीं है गाइस, यहाँ पे एक एक लाइन अगेन 8 वायर का ग्रुप है। तो जो पहला ग्रुप है इसे बोलते हैं हायर बाइट। तो ये जो एड्रेस होता है हमारा 16 बिट का, इसका जो ये C0 जो हमने एग्जाम्पल लिया था प्रीवियस क्लास में, C0 हमारे पहले दो डिजिट हैं इस एड्रेस के, तो ये पहला ग्रुप कैरी करेगा। जो दूसरा ग्रुप है उसे लोअर बाइट बोलते हैं, तो जो सेकंड टू नंबर्स हैं ये दूसरा ग्रुप कैरी करेगा। तो अल्टीमेटली इस 4 डिजिट के हेक्साडेसिमल में 16 बिट होते हैं। तो इसका काम ही क्या होता है हमारे Address Bus का गाइस, 16 बिट का एड्रेस कैरी करना। और आप ये पॉइंट भी लिखना नहीं भूलना है कि the address bus is used to carry 16 bit address, okay. तो कभी कभी तो क्या होता है पता है, इतने दो पॉइंट लिखने के ऊपर भी आपको 1 मार्क मिल जाता है, पर फिर भी एक पॉइंट आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा लिखना है और वो है डायरेक्शन के बारे में। आप अच्छे से डायग्राम को यहाँ पे ऑब्जर्व करो कि यहाँ से मतलब ये जो पूरा यूनिट दिख रहा है इसे MP unit बोलते हैं, यानी हमारा माइक्रो प्रोसेसर है, यहाँ से डायरेक्शन बाहर निकल रहा है और वापस आ रहे हैं कि यहाँ पे नहीं गाइस, हम बस यहाँ से बाहर निकल रहे हैं, बस ये वन वे है, वन डायरेक्शनल है। और वन डायरेक्शनल को क्या बोलते हैं, यूनी डायरेक्शनल बोलते हैं। और ये पॉइंट आपको अच्छे से लिखना है, the address bus is a unidirectional. तो डायरेक्शन कहां से कहां पे है वो भी आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, यानी कि जो बिट फ्लो होती है यहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर यूनिट से जाती कहां पे है। Address Bus का काम क्या होता है गाइस, ये जो मेमोरी लोकेशंस हैं इनके जो एड्रेस है उनसे कॉन्टैक्ट करना। Not only memory location guys, जो पेरिफेरल डिवाइस होते हैं ना कंप्यूटर के अंदर, जो माइक्रो प्रोसेसर के साथ अटैच होते हैं, उनके भी यूनिक एड्रेस होते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिए हैं बिल्कुल वैसे ही।
अगर माइक्रो प्रोसेसर को किसी मेमोरी लोकेशन का डेटा के अंदर लेके आना है तो पहले उसे कॉन्टैक्ट बनाना पड़ेगा। जैसे 78 से हमारा डेटा है, इंस्ट्रक्शन है, मुझे इस एमपीयू यूनिट के अंदर लेके आना है, तो सबसे पहले तो माइक्रो प्रोसेसर को वो एड्रेस, मान लो ना कि यहाँ पे वो एड्रेस पे ऊपर वो डेटा स्टोर है, तो पहले वो एड्रेस यहाँ से सेंड होता है और then यहाँ पे कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश होता है, तभी ये डेटा इसके अंदर आ सकता है गाइस। ओके, तो कॉन्टैक्ट करने का काम किसका होता है? एमपीयू का होता है। ओके, और ये यूनिडायरेक्शनल होता है, तो इसलिए आप यहाँ पे पॉइंट को एक्सप्लेन कर सकते हैं कि bits flow in a one direction from micro processing unit यानी ही एमपीयू टू पेरिफेरल डिवाइसेस यानी input output devices and memory. तो हमने बस यहाँ पे मेमोरी का एग्जाम्पल लिया है, पेरिफेरल डिवाइस का भी आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, पता है इनके भी ऐसे एड्रेस होते हैं। अब कीबोर्ड माउस ये हमने दिए हुए नाम है ना उन इक्विपमेंट को, एक्चुअली कंप्यूटर उसे, I mean to say that कि माइक्रो प्रोसेसर उसे कैसे आइडेंटिफाई करता है, उन्हें एक नंबर देके आइडेंटिफाई करता है। तो बस ये आपको 3 पॉइंट लिखने हैं और आपको 1 मार्क मिल जाएगा। पर फिर भी कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट हम यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे आप नेक्स्ट पॉइंट लिख सकते हैं, इन अ कंप्यूटर सिस्टम, यानी हमारे कंप्यूटर के बारे में बात चल रही है, ईच पेरिफेरल और memory location is identified by a number called an address. अब भी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया है, हर चीज को माइक्रो प्रोसेसर के साथ जो भी चीज अटैच होती है, छोटा सा छोटा कंपोनेंट क्यों ना हो या कोई भी मेमोरी लोकेशन क्यों ना हो, उसे आइडेंटिफाइड करने के लिए माइक्रो प्रोसेसर उसे एक नंबर देता है और उसे नंबर को एड्रेस बोलते हैं। जैसे आपका कॉलेज देख लो ना गाइस, जैसे आपने कॉलेज में एडमिशन ली, आपको एक एडमिशन नंबर मिलता है और एक यूनिक एडमिशन नंबर वो होता है, कॉलेज वाले आपको उसी नंबर से आइडेंटिफाई करते हैं। इवन जब आप कोई क्लास में, पर्टिकुलर क्लास में एंट्री करते हैं तो आपको एक रोल नंबर असाइन होता है, तो वो रोल नंबर एक नंबर ही है ना गाइस, तो उसी को हम एड्रेस बोलते हैं। इवन हमारी इंडियन गवर्नमेंट भी आपको एक नंबर असाइन करती है जिसको हम आधार कार्ड बोलते हैं, वो भी तो एक यूनिक नंबर होता है ना, तो उसी नंबर से आपकी आइडेंटिटी होती है। तो जैसे बाकी यहाँ पे भी देखो आपको नंबर से जाना जाता है हर ऑर्गेनाइजेशन में, वैसे ही कंप्यूटर के अंदर हर मेमोरी लोकेशन को और हर पेरिफेरल डिवाइस को एक यूनिक एड्रेस दिया जाता है और उसी को क्या बोलते हैं, एड्रेस बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पे 78 स्टोर है गाइस, कंप्यूटर को नहीं पता कि यहाँ पे क्या स्टोर है, कंप्यूटर को बस इतना पता है कि इस मेमोरी लोकेशन का एड्रेस क्या है, तो इस मेमोरी लोकेशन का एड्रेस C002HIN and so on बाकी के एड्रेस है। ओके, then हमें कंप्यूटर को बताना पड़ता है कि इस एड्रेस की तरफ चले जाओ और वहां पे जो डेटा है वो कंप्यूटर के अंदर लेके आ जाओ। ओके गाइस, तो ऐसा ही कंसेप्ट यहाँ पे एड्रेस और कॉलिंग का है गाइस। तो अगर माइक्रो प्रोसेसर को कांटेक्ट करना हो किसी भी लोकेशन से तो ये यहाँ से एड्रेस सेंड करता है। ओके, बस इतना आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। अब रही बात कि ये कितने एड्रेस सपोर्ट करता है, तो ये डिपेंड करता है यहाँ पे कि यहाँ पे कितने बिट की Address Bus हमारे पास अवेलेबल है। अब जरा सोचो ना, 16 बिट मतलब क्या होता है, तो 16 0 से बना हुआ नंबर और 16 1 से बना हुआ नंबर, तो आपको एक पर्टिकुलर रेंज आपको मिल जाएंगी। आप उस नंबर को सॉल्व करके देखो, वो जो बाइनरी नंबर है उसे आप डेसिमल में कन्वर्ट करके देखो, आपको ये चीज यहाँ पे मिल जाएंगी। अगेन आपका सवाल आएगा सर 64K कैसे आया? जैसे नहीं क्या 1024 बाइट is equal to 1 kilobyte होता है, है ना गाइस। 1024 MB यानी 1 GB होता है। बस इस नंबर को आप 1024 से डिवाइड कर दो और आपको 64K ऐसा आंसर मिल जाएगा। तो हम जो काउंटिंग करते हैं यहाँ पे वो किलोबाइट्स में वगैरह करते हैं, एक प्रकार की ये काउंटिंग ही है। तो 16 लाइन के Address Bus से आप 65,536 एड्रेस को क्या कर सकते गाइस, एड्रेस कर सकते हैं। इसी का मतलब ये जो हमारा Generic Microprocessor है इतने लोकेशन को सपोर्ट कर सकता है, इतने ही लोकेशन होते हैं। तो जो देखो मैंने बस बीच में से कुछ लोकेशन उठाए हैं, तो पता है जो पहला लोकेशन होगा हमारा वो क्या रहेगा पता है, 4 टाइम 0H से लेकर जो फाइनल नंबर रहेगा हमारा 4 टाइम FH तक रहेगा। ये H मतलब क्या होता है गाइस, हेक्साडेसिमल नंबर होता है। आपके माइंड में और एक डाउट आएगा कि सर ने तो 4 ही जीरो लिखे हैं और आप तो बात कर रहे थे 16 बिट की। 16 बिट मतलब बाइनरी डिजिट, और यहाँ पे जो भी डिजिट लिखी गई है वो हेक्साडेसिमल डिजिट है। और आपने उतना नॉलेज तो 11 से आप लेके आए ही होंगे कि ईच हेक्साडेसिमल के डिजिट 4 डिजिट बाइनरी फॉर्म में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो अपने आप में ये 4 हेक्साडेसिमल के डिजिट्स मतलब 16 डिजिट है। तो अगर आप इसको एक कागज के ऊपर लिखते हैं पहला नंबर 4 टाइम्स एच करके, ऐसा करते करते जाओगे ना गाइस, तो लास्ट नंबर रहेगा आपको, पूरे अगर नंबर आप काउंट करोगे तो आपको इतने लोकेशंस यहाँ पे मिलेंगे। तो आपको ये चीज अच्छे से याद रखनी है कि एक Generic Microprocessor की रेंज क्या होती है एड्रेस आइडेंटिफाई करने की। इवन हमारे 8085 की भी रेंज यही रहने वाली है। ये आपको जो एड्रेसेस हैं इनकी बराबर रेंज आपको ध्यान में रखनी है। आगे आगे ये सब कुछ याद हो जाता है, फर्स्ट टाइम आप देख रहे हैं तो थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट लग सकता है। तो I hope so कि आप 1 मार्क इसके ऊपर स्कोर कर पाओगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट ब्लॉक की तरफ। ब्लॉक या बस का नाम है Data Bus. ये भी क्वेश्चन 1 मार्क के लिए आता है। 3 पॉइंट सफिशिएंट है 1 मार्क स्कोर करने के लिए। पहले आइडेंटिफाई तो करो वो है कहाँ पे। देखो गाइस आप यहाँ पे इसे अच्छे से देख पा रहे होंगे, ये ब्लॉक है हमारा Data Bus. ये जो बाहर निकली है वही हमारी Data Bus है। तो देखो कुछ पॉइंट लिखते हैं। सबसे पहला पॉइंट है the data bus is a group of 8 lines generally identified as D0 to D7। Okay, तो कितने वायर का गाइस ये ग्रुप है, 8 वायर का ये ग्रुप है। मान लो कि पहले वाले वायर को D0 नाम दिया है, दूसरे को D1 दिया है, ऐसे करते करते कहां तक जाओगे D7। तो अल्टीमेटली कितने लाइन का ग्रुप हो गया ये, 8 लाइन का यहाँ पे ये ग्रुप हो गया है। तो इसका काम क्या है गाइस, वही तो लिखना है। अगर Address Bus एड्रेस कैरी करती है तो Data Bus क्या कैरी करेंगी। The data bus is used to carry 8 bit data. Okay, तो 8 बिट डेटा कैरी करने का काम Data Bus करती है। देखो गाइस एड्रेस डेटा ये वर्ड इस चैप्टर में आगे आगे आने ही वाले हैं। तो एक थोड़ा सा एक अजम्पशन कर लो कि अगर 4 डिजिट का नंबर अगर आपको नजर आता है, जैसे हेक्साडेसिमल के 4 डिजिट मतलब एड्रेस उसे अज्यूम करो, और जो दो डिजिट के नंबर नजर आते हैं उसे क्या अज्यूम करो, डेटा अज्यूम करो। अगले चैप्टर में तो हम डिटेल में इन चीज को पढ़ने ही वाले हैं, बट ये चैप्टर पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा ये अजम्पशन करना है। ओके, 16 बिट का एड्रेस होता है तो 8 बिट का क्या होता है गाइस, डेटा होता है। ये दो पॉइंट के ऊपर भी कभी कभी आपको मार्क्स मिल सकते हैं, 1 मार्क, बट तीसरा पॉइंट लिखना नहीं भूलना है, Data bus are bi directional. आप देख सकते हैं ना यहाँ पे ये जो वायर दिख रही है, ये जो ग्रुप ऑफ वायर है, देखो बाय डायरेक्शनल है, और Address Bus कैसी है, यूनी डायरेक्शनल है। तो ये बाय डायरेक्शनल क्यों है? जैसे कि मुझे 78H ये वैल्यू इस माइक्रोप्रोसेसर यूनिट के अंदर लेके आना है। पिछले क्लास में समझाया, आज भी समझाया मैंने कि माइक्रोप्रोसेसर यहाँ से एड्रेस भेजता है, यहाँ पे कॉन्टैक्ट होता है, बस इतना ही काम होता है Address Bus का कि कॉन्टैक्ट करना। एक बार कॉन्टैक्ट हो गया तो इसके ऊपर कौन स्टोर है गाइस, 78 स्टोर है। अब इसके अंदर Address Bus से थ्रू नहीं जाती है वो वैल्यू, वो जाती है Data Bus के थ्रू। तो ये 78H इस Address Bus के थ्रू यहाँ पे चली गई है। ओके, तो इसलिए ये अंदर तो गई है, बट यहाँ का डेटा बाहर भी तो आ सकता है ना। अज्यूम कर लो कि एक्यूमुलेटर में एक रिजल्ट जनरेट हुआ है और मुझे ये पहले एड्रेस के ऊपर स्टोर करना है, तो कंप्यूटर आपको पूछेगा कौन सा एड्रेस के ऊपर स्टोर करना है, तो अगेन एड्रेस निकलता है और इससे कॉन्टैक्ट बनता है, कॉन्टैक्ट हो गया है तो यहाँ पे आपको वैल्यू स्टोर करनी है। Then accumulator से वैल्यू इस internal CPU bus and data bus के थ्रू यहाँ पे राइट भी होती है। तो जो डेटा होता है वो मेमोरी लोकेशन के ऊपर रीड राइट होता है, इसलिए ये बाय डायरेक्शनल होती है। तो बस आपको इसका डायरेक्शन लिखना है, that means data flow in both the direction between MPU and memory and peripheral devices. Okay, तो डेटा दोनों डायरेक्शन में फ्लो होता है, वो मेमोरी पेरिफेरल से एमपीयू में भी आता है और एमपीयू से इन चीजों में भी चला जाता है। तो I hope so कितना पॉइंट आपको समझ गया होगा। कुछ एडिशनल पॉइंट है वो भी देख लेते हैं, जैसे कि point MPU uses the data bus for transferring data. जैसे हमने थोड़ी देर पहले देखा है, इसका काम एमपीयू डेटा को ट्रांसमिट करने के लिए करता है बोथ the direction में। नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं कि इसकी रेंज वगैरह क्या है। तो आपको तो पता ही है हमारी जो Data Bus है वो 8 बिट की है। 8 बिट यानी 8 वायर, तो एक वायर से 1 बिट जाती है, यानी 1 0 या 1 1 जाता है, तो उसकी रेंज आप निकाल सकते हैं। The 8 line can carry 8 bit data ranging from 00 to FF। अब 00 टू FF ये हेक्साडेसिमल नंबर है, तो ये नंबर कैसे बनेगा, इस 8 0 से बना हुआ हेक्साडेसिमल नंबर, तो क्या बनेगा, 00। 4 4 के ग्रुप ही तो बनाते हैं ना। वैसे ही यहाँ पे FF के बारे में दिया है, FF यानी जो पहले 4 नंबर है बाइनरी 1 1 1, उसको आप F लिख सकते हैं, उस दूसरे को भी आप F लिख सकते हैं। अगर आप इसे काउंट करते हैं 0 0 से लेकर FF तक, अगर तो आपको रेंज मिलेंगे 256 नंबर की। उसे शॉर्टकट में निकालने का तरीका है 2 raised to power 8। ये 8 कहाँ से आया गाइस, ये नंबर ऑफ वायर से आया है। तो आपको 256 नंबर का यहाँ पे सपोर्ट मिलता है Generic Microprocessor में, एज वेल एज जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आने वाले हैं आगे वाले 8085, उसमें भी इतने ही नंबर का यहाँ पे सपोर्ट मिलता है। आपको दिखने के लिए ये छोटी रेंज लगती होंगी, बट इसी का यूज करके आप थोड़े बड़े कैलकुलेशन परफॉर्म कर सकते हैं, और आज के ज़माने कंप्यूटर तो इससे बड़ी रेंज हैंडल कर सकते हैं।
अब देखो गाइस, Data Bus से एक प्रॉपर्टी मिलती है माइक्रोप्रोसेसर की, वही हमें देखनी है। The microprocessor having 8 bit data bus are called as 8 bit microprocessor. यानी ही माइक्रोप्रोसेसर में जो Data Bus कितने बिट की है, इसी प्रॉपर्टी से उस माइक्रोप्रोसेसर को उतने बिट का माइक्रोप्रोसेसर कहा जाता है। जैसे 4004 ये कितने बिट का माइक्रोप्रोसेसर था गाइस? 4 बिट का माइक्रोप्रोसेसर था। तो पता है उसमें Data Bus कितने बिट की होंगी गाइस? 4 बिट की Data Bus होंगी, बस 4 वायर का वहां पे ग्रुप का सपोर्ट आपको मिलेगा। वैसे 8080 हो गया, 8085 हो गया, ये 8 बिट के थे, मतलब इसमें कितने बिट की Data Bus होंगी? 8 बिट की Data Bus होंगी। और दुनिया का पहला 16 बिट का माइक्रोप्रोसेसर कौन सा था? 8086। तो वो 16 बिट का माइक्रोप्रोसेसर है, मतलब उसमें Data Bus कितने बिट की रहेंगी गाइस? 16 बिट की Data Bus रहेंगी। तो ये जो प्रॉपर्टी है कि माइक्रोप्रोसेसर कितने बिट का है, उसे कहां से मिलती है? Data Bus से मिलती है। यानी आज के जमाने के हमारे माइक्रोप्रोसेसर कितने बिट के गाइस, जो इसके ऊपर आप वीडियो देख रहे हैं मोबाइल के ऊपर या फिर लैपटॉप के ऊपर, 64 बिट के तो भी वो एटलीस्ट होंगे। तो उनके अंदर जो Data Bus है वो कितने बिट की है? 64 बिट की। तो आप कैलकुलेशन आप खुद करके देखो ना, 16 1 से बना हुआ नंबर की रेंज आप देख लो और आपको पता चल जाएगा कि आपका कंप्यूटर कितनी बड़ी रेंज का डेटा हैंडल कर सकता है। तो ऐसे कुछ पॉइंट है जो आपको लिखने आने चाहिए, बार बार आप इसे पढ़ते रहोगे तो ही आपको ये चीजें समझने लगती हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट ब्लॉक की तरफ। नेक्स्ट ब्लॉक या रजिस्टर का नाम है the Data/Address register. आप पॉइंट आउट कर सकते हैं, देखो गाइस यहाँ पे है, यानी हमारा कल का पहला टॉपिक, इसके बारे में आप थोड़ा बहुत जानते हैं, उसी को हम देखने वाले हैं ताकि हम 1 मार्क्स अच्छे से स्कोर कर सके एग्जाम में। पहला पॉइंट आप यहाँ पे लिख सकते हैं, it is a 2 8 bit register that can be use separately और एज ए कंबाइंड पेयर। आप देख सकते हैं ना, ये दो 8 बिट रजिस्टर का कॉम्बिनेशन है। पहले रजिस्टर को बोलते हैं एच और दूसरे इसको बोलते हैं एल। ओके, तो ये 8 8 बिट के हैं। अब तक तो आप समझ गए होंगे कि 8 बिट क्या होता है, 8 बाइनरी 0 या 8 बाइनरी 1 से बना हुआ नंबर। ओके, तो पहले इसमें क्या स्टोर हो सकते हैं? 2 डिजिट स्टोर हो सकते हैं, दूसरे इसमें भी 2 डिजिट यहाँ पे स्टोर हो सकते हैं। तो ये काम कैसे करते हैं? या तो ये कंबाइनली काम करते हैं या तो सेपरेटली काम करते हैं। जब ये सेपरेटली काम करते हैं, दोनों अलग अलग होते हैं, तो वो दो चीजों को यानी दो डेटा को हैंडल कर सकते हैं। मुझे यहाँ पे 2 नंबर स्टोर करने हैं तो आप आराम से एच में दूसरा नंबर, एल में दूसरा नंबर, ऐसा आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। और अगर आपको बड़ा सा नंबर हैंडल करना है, बड़ा सा नंबर यानी कौन सा नंबर गाइस? 16 बिट का नंबर। और 16 बिट का नंबर हमारे चैप्टर में कहां पे आने वाला है? एड्रेस में। तो एज वेल एज ये डेटा तो स्टोर करता ही है 8 बिट का, एड्रेस भी स्टोर करता है, इसलिए यहाँ पे ये पॉइंट लिखा है it can be use separately और एज ए कंबाइंड पेयर। जब सेपरेटली यूज होता है तो दो डेटा स्टोर कर सकता है और एक एज ए कंबाइंड पेयर अगर वो यूज होता है तो एड्रेस ये स्टोर कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, they are labelled as H and L, that mean high order byte and low order byte. तो आपको तो ये भी पता है ना कि एड्रेस में 2 बाइट होती है, क्योंकि ये 4 डिजिट है ना, तो पहले 2 डिजिट को हायर बाइट बोलते हैं, तो हायर का जो H आया है उसी से ये पहले रजिस्टर को नाम मिला है। बाद के जो 2 डिजिट होते हैं उसे लोअर बाइट बोलते हैं और वहां से उसको ये नाम मिला है L। Okay guys, next point में ये क्या स्टोर कर सकते हैं वो हम चीजें यहाँ पे लिख सकते हैं, जैसे कि they are a general purpose register. General purpose यानी गाइस कॉमन रजिस्टर है हमारे, कुछ भी कंप्यूटर में आपको डेटा स्टोर करना है तो वो यहाँ पे आके स्टोर आप कर सकते हैं। अगेन वही पॉइंट कि data can be stored in this register when they are use in pair, 16 bit addresses can also be stored. अकेले काम करता है ये तो डेटा स्टोर कर सकता है और पेयर में काम कर सकता है तो एक सिंगल एड्रेस यहाँ पे ये स्टोर कर सकता है। तो ये क्वेश्चन गाइस 1 मार्क के एग्जाम में आता है, इतने पॉइंट आराम से सफिशिएंट है। तो क्या एग्जाम में आपको इसकी डायग्राम निकालनी है? निकाल सकते हो आप, छोटा सा तो ब्लॉक है, नहीं निकाली तो भी आपको इस 3 पॉइंट के ऊपर 1 मार्क मिल जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट ब्लॉक की तरफ। ब्लॉक का नाम है Instruction register. जैसा नाम वैसा इसका काम। रजिस्टर यानी स्टोरेज, क्या स्टोर करने वाला है? इंस्ट्रक्शन स्टोर करने वाला है। बस Instruction register की साइज कितनी रहती है वो हम पहले देख लेते हैं। This is an 8 bit register. देखो गाइज ये जो हमारा रजिस्टर, Instruction register जो मैंने पॉइंट आउट कर रहा हूं, ये जस्ट 8 बिट का रजिस्टर है। क्यों है आपको थोड़ी देर में समझ जाएगा। ये क्या स्टोर करता है? The first byte, that mean 8 bits, मतलब ही op code of an instruction is stored in this register. Instruction register में first byte of the instruction store होती है और फर्स्ट बाइट, आप फर्स्ट छोड़ दो ना, बाइट का मतलब ही क्या होता है? 8 बिट होता है। और ऑप कोड क्यों बोला गया है देखो आपको एग्जाम्पल से समझ जाएगा। जैसे कि मूव ए, बी, मैंने आपको कुछ क्लास पहले बताया होगा कि हम इसी इंस्ट्रक्शन को रेफर करके बहुत सारे टॉपिक पढ़ेंगे। इसे इंस्ट्रक्शन बोलते हैं जो नेक्स्ट चैप्टर में आने वाले हैं। बट इंग्लिश में लिखा गया इंस्ट्रक्शन है move A, B. Actually microprocessor को ये नहीं समझता गाइस, इसके जगह पे ओपी कोड यानी कि ऑपरेशन कोड उसे असाइन किया जाता है 78H। Move A, B मतलब 78H ही है। और 78H कितने बिट का डेटा है? ऑफ कोर्स 8 बिट का डेटा है। ये ऑप कोड मतलब ही हमारा ये 8 बिट का डेटा, ये मुझे माइक्रोप्रोसेसर के अंदर स्टोर करना है, तो उसे स्टोर कौन करेगा? Instruction register स्टोर करेगा। 78H instruction register में स्टोर हो सकता है और इसी को हम ऑप कोड भी बोलते हैं। इसलिए इसकी जो साइज है गाइस Instruction register की वो है 8 बिट। अब first byte, second byte, third byte क्या होती है वो तो आपको अगले चैप्टर में समझेगा, बस इतना याद रखना इंस्ट्रक्शन की पहली बाइट मतलब ही ऑप कोड होता है। तो अब देखो यहाँ पे डेटा आना, इसे बोलते हैं फेचिंग प्रोसेस। मैंने आपको कल भी बताया होगा माइक्रोप्रोसेसर का पहला काम होता ही क्या है? टू फेच, यानी इंस्ट्रक्शन को माइक्रोप्रोसेसर के अंदर लेके आना। उसके बाद क्या होता है गाइस? डिकोड। तो डिकोड कौन करता है? Instruction decoder करता है। यही हमारा नेक्स्ट ब्लॉक है Instruction decoder. देखो इसके बारे में आपको क्या लिखना है। This unit interprets the content of instruction register. Interpret का मतलब गाइस समझना, डिकोड करना। जो Instruction register में कंटेंट आए है उसका मीनिंग क्या निकलता है वो ये निकालता है Instruction decoder, यानी उसे डिकोड करता है। जैसे कि 78H यहाँ पे आया है, 78H का मीनिंग क्या होता है? तो मूव ए, बी होता है। मतलब क्या करना है, बी का डेटा रीड करना है और ए में कॉपी करना है। उसके बाद यही चीज तो डिटरमाइन करता है वो, it determines the exact step to be followed in execution the entire instruction and direct the control section accordingly. यानी ही इस इंस्ट्रक्शन में कौन कौन सी स्टेप छुपी है वो Instruction decoder निकालता है, एग्जीक्यूट नहीं करता है, बस डिटरमाइन करता है। जैसे कि यहाँ पे दो स्टेप है ना मूव ए कॉमा बी में, बी का डेटा रीड करो और उसके बाद क्या करो, ए में राइट करो। ओके, और जैसे उसने डिटरमाइन कर लिया उसके बाद देखो ये डिकोडर कंटेंट कहाँ पे जाते हैं, टाइमिंग एंड कंट्रोल यूनिट में जाते हैं, इसलिए यहाँ पे लिखा है and direct the control section accordingly. आप देख सकते हैं ना यहाँ पे उसे मिलता ही क्या है, टाइम मिलता है और ये कंट्रोल सिग्नल मिलते हैं। तो देखो बी का डेटा रीड होता है इस सिग्नल से और राइट होता है इस सिग्नल से। That's it guys. तो ये काम होता है Instruction decoder का, सिर्फ डिटरमाइन करना कि उसमें कौन सी स्टेप्स हैं। ओके, और उसके बाद बाकी काम तो टाइमिंग एंड कंट्रोल यूनिट करता ही है। बढ़ते हैं नेक्स्ट ब्लॉक की तरफ।